नमस्कार बच्चों, कक्षा दसवीं के राजनीतिक शास्त्र के चौथे अध्याय जाति, धर्म और लैंगिक मसलों के पहले सत्र में आपका स्वागत है। बच्चों, पिछले अध्याय में हमने जाना था कि सामाजिक विभिन्नताएँ हर देश में होती हैं। सामाजिक असमानता की अभिव्यक्ति कोई बड़ी बात नहीं है। और आज हम भारत के लोकतंत्र के कामकाज के संदर्भ में विभाजन और भेदभाव वाली तीन सामाजिक असमानताओं की चर्चा करेंगे, जो लिंग के आधार पर, धर्म के आधार पर और जाति के आधार पर होती हैं। यह असमानताएँ हैं और राजनीति में अभिव्यक्त होती ही रहती हैं। प्यारे बच्चों, इस सत्र में सबसे पहले हम स्त्री पुरुष असमानता की बात करेंगे। यह सामाजिक असमानता का रूप हर जगह नजर आता है। असमानता स्वाभाविक है या प्राकृतिक? मुझे लगता है कि यह प्रचलित रूढ़िवादी विचारधारा और सामाजिक भूमिका की बात ज़्यादा है। लड़के और लड़कियों के पालन पोषण में यह मान्यता उनके मन में बिठा दी जाती है कि औरतों की जिम्मेदारी घर चलाने की है, बच्चों के पालन पोषण करने की है और घर का सारा काम काज जैसे खाना बनाना, सफाई करना, कपड़े धोना, बच्चों की देखभाल करना, ये सारे काम औरतों के हैं। ऐसा नहीं है कि यह काम पुरुष नहीं कर सकते, पर उन्हें बचपन से ऐसा सिखाया जाता है कि यह काम घर में सिर्फ औरतों का ही है। और देखा गया है कि कहीं पर बाहर जाकर तो वह भी कुछ ऐसे ही काम करते हैं। और जानते हैं ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनको इसके लिए पैसा मिलता है। ऐसा केवल शहरों में नहीं बल्कि गांव में भी होता है। गांव में औरतें पानी जलावन जुटाने से लेकर खेत तक में काम करती हैं। शहरों में भी गरीब या मध्यम वर्गीय परिवार की महिलाएं घरेलू काम के अतिरिक्त अपनी आमदनी के लिए कुछ ना कुछ काम करती ही रहती हैं। इतना काम करने पर भी उन्हें श्रेय नहीं मिलता है। बच्चों, आज से नहीं बल्कि इतिहास में भी ऐसा देखा गया है कि सिर्फ पुरुषों को ही राजनीतिक भागीदारी करने, वोट देने या मुख्य पदों के लिए चुनाव लड़ने की अनुमति थी। पर धीरे-धीरे वक्त बदला और महिलाओं ने अपने को सशक्त करने के लिए अपने संगठन बनाए और बराबरी के लिए अधिकार हासिल करने के लिए आंदोलन भी चलाए। यह आंदोलन राजनीतिक, सामाजिक और वैधानिक दर्जे को ऊंचा उठाने और उनके लिए शिक्षा और रोजगार के लिए अवसर बढ़ाने की मांग से संबंधित हैं।
वक्त के साथ उन्होंने व्यक्तिगत और पारिवारिक जीवन में भी बराबरी की मांग की और इन आंदोलनों को नारीवादी आंदोलनों का नाम दिया गया। आज महिलाएँ वैज्ञानिक, डॉक्टर, इंजीनियर, प्रबंधक, कॉलेज और विश्वविद्यालय की शिक्षक जैसे क्षेत्रों में कार्यरत हैं। और अगर हम देखें तो पाएँगे कि अमेरिका और यूरोप के देशों में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी आज भी भारत के मुकाबले काफ़ी ऊँची है। आज हमारे देश में महिलाओं की स्थिति में बहुत सुधार हुआ है, पर अभी भी वे पुरुषों के मुकाबले काफ़ी पीछे हैं। क्या आप इनके कारण सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों है? आज भी उनके साथ भेदभाव क्यों होता है? उनका शोषण क्यों होता है? उनका दमन क्यों और कैसे होता है? रोज हम अखबारों या टीवी के माध्यम से देखते हैं कि उनके साथ कुछ ना कुछ शोषण या भेदभाव होता ही रहता है। चलिए इसका आंकलन करते हैं कि ऐसा कैसे और क्यों होता है। बच्चों, आज भी हमारा समाज एक पुरुष प्रधान समाज है। महिलाओं में साक्षरता की दर अभी भी पुरुषों के मुकाबले काफ़ी कम है। लड़कियों की सीमित संख्या ही उच्च शिक्षा की ओर कदम बढ़ा पाती है। इसके साथ साथ आज जब हम परीक्षाओं के परिणाम पर गौर करते हैं तो देखते हैं कि बहुत सारी जगह पर लड़कियों ने लड़कों के मुकाबले बाजी मारी है और उनका प्रदर्शन लड़कों से बहुत बेहतर रहता है। पर आज भी कुछ परिवार ऐसे हैं जो अपने संसाधनों को लड़के लड़की दोनों पर बराबर खर्च करने की जगह लड़कों पर ज़्यादा खर्च करना पसंद करते हैं। इसके साथ साथ ऊँचे पदों पर काम करने वाली महिलाओं की संख्या काफ़ी कम है और उनकी तनख्वाह भी पुरुषों के मुकाबले कम है। देखा जाए तो पुरुषों की तुलना में एक महिला रोज़ाना एक घंटा ज़्यादा काम करती है, पर उसको ज़्यादा काम करने के पैसे नहीं मिलते और उसके काम को मूल्यवान भी समझा नहीं जाता। इसके साथ साथ भारत के अनेक हिस्सों में माँ बाप को सिर्फ़ लड़के की चाह होती है। कई बार तो लड़की को जन्म लेने से पहले ही खत्म कर देने के तरीके लोग सोचने लगते हैं। बच्चों, क्या कभी सोचा है कि इसका प्रभाव हमारे समाज पर क्या पड़ेगा?
आज इन्हीं कारणों से लिंग अनुपात हमारे देश में काफ़ी गिर गया है, जिसको हम सेक्स रेशो कहते हैं, जो प्रति हज़ार लड़कों पर लड़कियों की संख्या की बात करता है। समान मजदूरी से संबंधित अधिनियम में कहा गया है कि समान काम के लिए समान मजदूरी दी जाएगी, पर ऐसा देखने को नहीं मिलता है कि चाहे खेलकूद की दुनिया हो, चाहे शिक्षा की, चाहे सिनेमा की और चाहे खेत खलिहान या कारखाने की बात क्यों ना हो। महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम मजदूरी मिलती है, भले ही दोनों ने समान काम क्यों ना किया हो। महिलाओं के उत्पीड़न, शोषण और उन पर होने वाली हिंसा की खबरें हमें रोज पढ़ने को मिलती हैं। कुछ इलाकों में तो महिलाओं के लिए खास तौर पर सुरक्षा के इंतज़ाम किए गए हैं, पर कुछ तो अपने घर में भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि वहाँ भी उन्हें मारा पीटा तथा अनेक तरह की घरेलू हिंसा झेलनी पड़ती है। पर बच्चों, इनके संरक्षण के लिए क्या किया जाना चाहिए? आप लोगों के क्या विचार हैं? क्या महिलाओं को राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए? क्या नारीवादी समूह और महिला आंदोलनों को इस परिप्रेक्ष्य में कुछ करना चाहिए? क्योंकि जब तक इस समस्या का कोई हल राजनीतिक तौर पर नहीं निकलेगा, तब तक जनता महिलाओं को अपना प्रतिनिधि नहीं चुनेगी। तब तक राजनीतिक तौर पर इसका हल निकालना आसान नहीं होगा। चलिए देखते हैं भारत की विधायिका में महिला प्रतिनिधियों का अनुपात कितना है। लोकतंत्र में महिला सांसदों की संख्या कुल सदस्यों की 10 फ़ीसदी तक भी नहीं है। राज्यों की विधानसभाओं में उनका प्रतिनिधित्व पाँच से दस फ़ीसदी तक ही रहा है। इस मामले में भारत का नंबर दुनिया के देशों से काफ़ी नीचे है। मंत्रिमंडल में पुरुषों का ही वर्चस्व रहा है। बच्चों, आपको क्या लगता है कि इस समस्या को किस तरह से सुलझाया जाना चाहिए? क्या उन्हें कानूनी रूप से एक उचित हिस्सा मिलना चाहिए? आपने देखा होगा कि पंचायतों और नगर पालिकाओं में तो एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित कर दिए गए हैं। और तभी भारत के ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों में निर्वाचित महिलाओं की संख्या 10 लाख से ज़्यादा हो गई है। महिला संगठनों और कार्यकर्ताओं की मांग है कि लोकसभा और राज्य विधानसभाओं की भी एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित कर दी जानी चाहिए।
संसद में एक विधेयक पेश भी किया गया है, पर कितने ही सालों से वह विधेयक अभी तक पास नहीं हुआ है। तो देखा बच्चों, किस तरह से स्त्री और पुरुषों के साथ इतने ही क्षेत्रों में कितनी ही तरह का भेदभाव किया जा रहा है। चलिए बच्चों, एक बार आज के किए गए विषय की पुनरावृत्ति कर लेते हैं। आज हमने किया कि लैंगिक भेद आज भी हमारे समाज का एक पहलू है, जिसे बदलने की आज आधुनिक जगत में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए अब कुछ प्रश्न उत्तर भी कर लेते हैं। पहला प्रश्न, हमारे समाज में महिलाओं के साथ किस तरह का भेदभाव किया जाता है? दूसरा प्रश्न, नारीवादी आंदोलन क्या है? तीसरा प्रश्न, आज के परिप्रेक्ष्य में महिलाओं की स्थिति का वर्णन कीजिए। चौथा प्रश्न, विधायिका में महिलाओं का स्तर और संख्या को कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस पर कुछ सुझाव दीजिए। अब समय है कुछ एक्टिविटीज़ का। आज जो हम एक्टिविटीज़ करेंगे उनमें से कोई एक एक्टिविटी को आप अवश्य करेंगे और पूरी चेष्टा करेंगे कि वह एक्टिविटी आप तन्मयता से करें। चलिए देखते हैं एक्टिविटी नंबर वन। इस एक्टिविटी में आपको एक व्यावसायिक लिस्ट बनानी है जिसमें आपको देखना है कि कौन सा काम लड़कियों या महिलाओं के लिए या कौन सा काम लड़कों व पुरुषों के लिए या वह व्यवसाय में दोनों कार्यरत हो सकते हैं। आपको नौकरी या करियर में लिंग के आधार पर मिलान करना है और देखना है कि किस समूह में पुरुष या महिला सबसे बड़ी संख्या में होगी। किन नौकरियों के लिए लोगों के साथ काम करने की आवश्यकता है, किस समूह की संख्या इन दोनों के मुकाबले अधिक होगी, कौन सी नौकरियाँ सबसे अधिक वेतन क्षमता प्रदान करती हैं और उनमें से कितने पुरुष नामित हैं और कितनी महिलाएँ। इसे पूरा करने के लिए शोध की आवश्यकता भी होगी। चलिए करते हैं ऑक्यूपेशन चेकलिस्ट। जांचें कि क्या आप मानते हैं कि यह एक पुरुष का पेशा है कि महिला का पेशा है या दोनों का। चलिए अब यह काम के आधार पर आपको यह चेकलिस्ट तैयार करनी है। काम का आधार है निर्माण मजदूर, फ्लाइट अटेंडेंट, समाज सेवक, सचिव, प्राथमिक शिक्षक, बालों के स्टाइल बनाने वाला, पशु चिकित्सक, शिक्षा अध्यापक, रसोइया, फोटोग्राफर, नर्स, कंप्यूटर विश्लेषक, इंजीनियर, दंत चिकित्सक और कलाकार। चलिए अब करते हैं एक्टिविटी नंबर दो।
लड़कियों का विकास किस प्रकार किया जा सकता है? इन पहलुओं पर विचार कीजिए। एक्टिविटी नंबर तीन, लिंग समानता क्यों मायने रखती है? लिंग संबंधी चुनौतियाँ क्या हैं और उनको सुधारने के लिए आप क्या कर सकते हैं? एक्टिविटी नंबर चार, लैंगिक असमानता के कुछ कारणों और परिणामों की व्याख्या कीजिए और विचार कीजिए कि किस तरह लैंगिक समानता को बढ़ावा दिया जा सकता है। एक्टिविटी नंबर पाँच, आप सभी अपने माता-पिता के कार्यों में मदद कीजिए और एक सूची बनाइए जिसमें आपने अपनी माँ के कार्यों में किस तरह से मदद की। बच्चों, इस सत्र का अंत मैं अपनी लिखी हुई एक कविता के माध्यम से कर रही हूँ। कविता का शीर्षक है नारी। नारी तुम ही विश्व की संचालिनी, तुम ही हो शक्तिशालिनी, मन निर्मला सदैव समर्पिता, तुम व्यापक हर कहीं, तुम ही रूहानी अस्मिता, सृष्टि की जननी तुम, प्रेम रूपी धारिणी तुम, शक्ति सहारिणी तुम, सबल कार्यकारिणी तुम, तुम ही मूर्त ममता की, तुम ही सूरत अखंड सहनशीलता की, तुम ही अंश अंश निवासी, तुम ही हो दिव्य रूप प्रकाशी, तुम ही विश्व की संचालिनी, तुम ही हो शक्तिशालिनी। बच्चों, इसी के साथ मैं चाहती हूँ कि यह लैंगिक भेदभाव खत्म होना चाहिए और सबको समानता का अवसर और सबके साथ समान रूप से व्यवहार करना चाहिए। इसी के साथ धन्यवाद और नमस्कार।